Hello students, how are you? Factors को कंटिन्यू करते हुए next factor nature of orbitals. Orbitals को पहले आपने समझना है कि ऑर्बिटल किसे कहते हैं। न्यूक्लियस के बाहर वो जगह, वो वॉल्यूम जहाँ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, जहाँ उसकी पॉसिबिलिटी होती है, जहाँ उसकी प्रोबेबिलिटी होती है, वो वो जगह जहाँ इलेक्ट्रॉन घूमता है, फिरता है, चक्कर लगाता है, रिवॉल्व करता है, उस जगह को हम ऑर्बिटल कहते हैं। इनफैक्ट ऑर्बिटल एक लोकेशन है। जैसे मेरी आपकी लोकेशन होती है कि हमने टाइम ज़्यादा कहाँ गुजारा है, इसी तरह इलेक्ट्रॉन के भी पॉसिबिलिटी होती है, प्रोबेबिलिटी होती है जहाँ वो मूव करता है, उस जगह को, उस रीजन को, उस वॉल्यूम को न्यूक्लियस के बाहर जहाँ इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है, उस जगह को हम ऑर्बिटल कहते हैं। अच्छा, अब ऑर्बिटल्स को डिवाइड किया गया है उनकी ओरिएंटेशन के लिहाज से, इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी के लिहाज से और एनर्जी के लिहाज से भी। वो आपने पहले पढ़ा होगा, S stand for sharp, P stand for principal, D stand for diffused and F stand for fundamental. Actually ये चार ऑर्बिटल्स हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन रहते हैं और न्यूक्लियस के बाहर मूव कर रहे होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन इन चारों में से किसी में भी हो सकता है, तो क्योंकि ये ऑर्बिटल्स ही तो अकोमोडेट करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को। Now if we have three possibilities, first one, अगर इसमें इस एटम के पास इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन भी तीसरे शेल में है, लेकिन अगर ये इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है एस ऑर्बिटल में जैसे कि लिखा हुआ है, नेक्स्ट एटम ये वाला, इसमें भी इलेक्ट्रॉन तीसरे शेल में मौजूद है और तीसरा शेल इस एटम का आउटर मोस्ट शेल है, लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉन पी ऑर्बिटल में हो और तीसरा एटम, इसमें भी तीन शेल हैं, लेकिन अगर इसका electron outer most loosely bounded electron D orbital में हो, अब मैं आपसे ये पूछूंगा कि तीनों एटम में से किस में से इलेक्ट्रॉन का निकलना, रिलीज होना, स्किप होना सबसे ज़्यादा आसान है और किस में मुश्किल है। अगर आप मुझे अलग-अलग जवाब देते हो, इसका मतलब है कि ऑर्बिटल चेंज होने से आयोनाइजेशन एनर्जी चेंज हो सकती है। It means आप ऑर्बिटल चेंज करने से आयोनाइजेशन एनर्जी को चेंज होना समझते हो, तो फिर ऑर्बिटल एक फैक्टर हुआ। ऑर्बिटल इन्फ्लुएंस करता है, आयोनाइजेशन एनर्जी को कम भी कर सकता होगा, ज़्यादा भी कर सकता होगा। लेकिन आप इन तीन एटम्स में कुछ कॉमन चीज़ें हैं, कुछ कॉमन फैक्टर्स हैं, ऑब्जर्व करें। Number one, same number of shells, size same है, नंबर ऑफ शेल सेम है। देख लें, तीनों एटम्स में तीन तीन शेल हैं, ऑलमोस्ट सेम साइज के साथ। अगली चीज़, न्यूक्लियस की पकड़ और ग्रिप में भी इतना ज़्यादा फर्क नहीं होगा। तीनों ऊपर किए गए मेंशन्ड एटम्स में न्यूक्लियर चार्ज अप्रॉक्सीमेटली एक जैसा ही है। तो अगर पकड़ और ग्रिप न्यूक्लियस की एक जैसी हो, एटॉमिक साइज भी एक जैसा हो, और एक बात अभी मैंने पढ़ाई थी लास्ट लेक्चर में, शील्डिंग इफेक्ट। शील्डिंग इफेक्ट वो इफेक्ट होता है जो अंदर वाले इलेक्ट्रॉन, इनर शेल इलेक्ट्रॉन कशिश को, चाहत को, मोहब्बत को नहीं पहुंचने देते न्यूक्लियस की वैलेंस इलेक्ट्रॉन के लिए, उसे हम शील्डिंग इफेक्ट कहते हैं। तो यहाँ तो शील्डिंग इफेक्ट भी सेम है, साइज भी सेम है, नंबर ऑफ शेल भी सेम है, न्यूक्लियर चार्ज भी ऑलमोस्ट सेम है। और यह लिखा है मैंने सेम प्रिंसिपल एनर्जी लेवल। तमाम एटमों में वैलेंस इलेक्ट्रॉन का जो शेल नंबर है, जिसे हम प्रिंसिपल एनर्जी लेवल कहते हैं, वो भी सेम है। जब इतनी चीज़ें सेम हैं तो फिर क्यों किसी में से इलेक्ट्रॉन निकलना मुश्किल होगा और क्यों किसी में से आसान होगा? अब एक ही चीज़ रह गई है, वो है डिफरेंट ऑर्बिटल एस पी डी। क्या आप ये समझते हो कि ऑर्बिटल की न्यूक्लियस के साथ पेनिट्रेशन, उसके साथ राब्ता एक जैसा होता है? अगर आप समझते हो कि एस पी डी की बॉन्डिंग न्यूक्लियस के साथ एक जैसी है, तो आप तो आप बिल्कुल रॉन्ग हो, गलत हो। उसकी वजह क्या है?
एस की शक्ल ऐसे है, स्फेरिकल है, सिमेट्रिकल है। अब जो इलेक्ट्रॉन इसमें रिवॉल्व कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, इसमें रहते हैं, इनका न्यूक्लियस का अच्छा राब्ता है, अच्छी कनेक्शन है, अच्छी अट्रैक्शन है। तो अगर इलेक्ट्रॉन एस में से है तो उसको कन्विंस करना कि आप यहाँ से चले जाओ इतना आसान नहीं है। यहाँ आपको काफ़ी एफर्ट पुट इन करनी पड़ेगी, यहाँ आपको एनर्जी देनी पड़ेगी ज़्यादा। तो समझ जाएं फिर, अगर इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल में है, उसका सफेरिकल और सिमेट्रिकल होना न्यूक्लियस के साथ बॉन्डिंग को या पेनिट्रेशन को अच्छा बनाता है, तो इसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन निकालना आसान नहीं, मुश्किल होंगे। तो आयोनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी एस के केस में। लेकिन जब आप पी को देखते हो तो पी तो डम्बेलिक है, वो तो डायरेक्शनल है, और डायरेक्शनल लोब्स जब बनना शुरू हो जाएं तो न्यूक्लियस के साथ उनकी इंटरेक्शन या पेनिट्रेशन का लेवल उतना अच्छा नहीं रहता जितना एस में है। और अगर आप डी में देखें तो डी में तो लोब्स भी बढ़ गई हैं, पेनिट्रेशन भी कम हो गई है, न्यूक्लियस की चाहत भी उस कदर नहीं है जितनी एस के लिए है, या फिर थोड़ी सी कम लेकिन फिर भी पी के लिए। तो आप समझें, एस में से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल होगा, पी में कदरे आसान, और इससे भी ज़्यादा आसान इलेक्ट्रॉन निकालना डी में होगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि एस जो है वो सबसे ज़्यादा डिमांड करेगा एनर्जी को, हीट को, इलेक्ट्रॉन स्किप करवाने के लिए। उसके बाद पी, उसके बाद डी, लास्ट में एफ। तो सबसे बेहतरीन बॉन्डिंग, सबसे अच्छी इंटरेक्शन, सबसे अच्छी पेनिट्रेशन एस की, और उसमें मौजूद इलेक्ट्रॉन भी स्ट्रांगली हेल्ड, और उनको रिमूव करने के लिए ज़्यादा एनर्जी, और एफ में सबसे कम। तो ये एक फैक्टर था जो इन्फ्लुएंस कर रहा था आयोनाइजेशन एनर्जी को, और इसका नाम nature of orbital. Next factor is nature of configuration. Configuration का मतलब होता है किसी चीज़ को तश्कील देना, किसी चीज़ को अरेंज करना। जब आप केमिस्ट्री की बात करते हो और एटॉमिक लेवल पे बात करते हो तो यहाँ हम अरेंज इलेक्ट्रॉन्स को कर रहे हैं, इसलिए इसका नाम बन जाएगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनों की तश्कील, इलेक्ट्रॉनों की तरतीब।
अब जो कन्फिग्रेशन है, क्योंकि electron one by one add हो रहे होते हैं, तो हर एटम की कन्फिग्रेशन दूसरे एटम से मुख्तलिफ होती है। हुंड्स रूल के मुताबिक two types of electronic configuration extraordinary stable हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप यहाँ N S one, N P three, N D five, इनको हम हाफ फील्ड ऑर्बिटल कहते हैं। यहाँ एन इसलिए लगाया गया है कि ये वन एस वन भी हो सकता था, टू एस वन भी हो सकता था, थ्री एस वन भी हो सकता था। तो एन लगाने का मकसद है जनरल बात करना कि एन यहाँ कोई भी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हो सकता है, कोई भी शेल हो सकता है। इसी तरह कंप्लीटली फील्ड में भी एन लगाया गया है बात को जनरल रखने के लिए, ना कि स्पेसिफिक करने के लिए। एस में ज़्यादा से ज़्यादा दो इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट होते हैं, तो यहाँ एक है इसलिए हाफ फील्ड लिखा। पी में ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन छः अकोमोडेट होते हैं, यहाँ थ्री है इसलिए हाफ फील्ड लिखा। डी में maximum number of electron which would accommodate is ten, लेकिन यहाँ फाइव है इसलिए हाफ फील्ड लिखा। ये वाली कॉन्फ़िगरेशन जब भी होगी तो एटम समवट स्टेबिलिटी फील करता है, क्योंकि उसकी हर ओरिएंटेशन में कुछ ना कुछ है और जिस जिस ओरिएंटेशन में वो मूव कर रहा है वहाँ एक मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। ये ओवरऑल उसको एक स्टेबिलिटी देता है। लेकिन जब आप बात करते हो कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल्स की, जैसे मैं बता रहा था एस में ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन दो आ सकते हैं, आ गए हैं। पी में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन छः अकोमोडेट होते हैं, हो गए हैं, और डी में टेन, तो इन्हें कहा जाएगा कंप्लीटली फिल्ड। अब ये दो ऐसी कॉन्फ़िगरेशन है जिसमें एटम फील करता है कि वो कुछ मुतमईन है, कुछ राज़ी है, और जब आप उस एटम को तंग करते हो, आप उसके अंदर कोई चेंज लाना चाहते हो, तो वो उसके ख़िलाफ़ बगावत करता है कि मैं इसी कॉन्फ़िगरेशन में रहना चाहता हूँ जो मुझे डिफ़ॉल्ट सेटिंग में मिली है, मैंने इसको चेंज नहीं होने देना। तो जिन एटम्स में ये वाली कॉन्फ़िगरेशन होगी वो बगावत करेंगे, वो आसानी से इलेक्ट्रॉन नहीं निकलने देंगे, लिहाजा वहाँ एनर्जी आपको ज़्यादा सप्लाई करनी पड़ेगी और आयोनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी।
या मैं लिख भी दिया है, if you are dealing with an atom, अगर आप किसी एटम से डील कर रहे हो जिसमें इस किस्म की कॉन्फ़िगरेशन है, तो वहाँ इलेक्ट्रॉन को निकालना आसान नहीं होगा और वहाँ ionization energy would be high. For example, अगर आप बेरिलियम को देखें और बोरॉन को देखें, बेरिलियम में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two two S two. आप देख सकते हो टू एस टू ये completely filled outer most orbital है। यहाँ से इलेक्ट्रॉन का निकलना मुश्किल होगा क्योंकि बेरिलियम इसी कॉन्फ़िगरेशन में रहना चाहता है। आप उसकी स्टेबिलिटी के साथ खेल रहे हो, आप चीज़ों को मैनिपुलेट कर रहे हो। बेरिलियम नहीं चाहेगा कि मेरी कॉन्फ़िगरेशन या तश्कील चेंज हो, डिस्टर्ब हो, इसलिए यहाँ एनर्जी देनी पड़ेगी ज़्यादा। लेकिन जब आप बोरॉन की बात करते हो तो बोरॉन की कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनों की तरतीब, इलेक्ट्रॉनों की तश्कील वो है one S two, two S two, two P one. अब जो वैलेंस या आउटर मोस्ट ऑर्बिटल है वो पी है और पी में इलेक्ट्रॉन एक है। ये कॉन्फ़िगरेशन इसको मुतमईन या राज़ी या स्टेबल नहीं कर रही। तो बोरॉन की कैफियत क्या होगी कि अगर मुझे कुछ भी थोड़ी सी एनर्जी मिले तो मैं इस इलेक्ट्रॉन को निकाल दूं जो अकेला पी में है। तो ये निकलवाना चाहता है इलेक्ट्रॉन थोड़ी सी एनर्जी पर भी, तो यहाँ इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है और एनर्जी कम देनी पड़ेगी। अब आप मुझे बताएं कि बेरिलियम और बोरॉन में ना तो नंबर ऑफ शेल्स का फ़र्क था, ना ज़्यादा न्यूक्लियर चार्ज का फ़र्क पड़ा, ना ही शील्डिंग इफेक्ट का। लेकिन एक फ़र्क ज़रूर है, बेरिलियम में वैलेंस ऑर्बिटल एस है और बोरॉन में वैलेंस ऑर्बिटल पी है एक। लेकिन असल मामला है दोनों की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का, एक में स्टेबल होना और एक में अनस्टेबल होना। बेरिलियम का ज़िद करना कि मैं अपनी तरतीब चेंज नहीं करना चाहता और बोरॉन का ईज़िली कन्विंस होना, लिहाजा दोनों में एनर्जी का फ़र्क आ गया। बेरिलियम ने डिमांड ज़्यादा की, बोरॉन ने डिमांड कम की, इस तरह आयोनाइजेशन एनर्जी डिफर कर गई। तो ये जो डिफर हुई है इसका मतलब कॉन्फ़िगरेशन भी एक फैक्टर है जो आयोनाइजेशन एनर्जी को इन्फ्लुएंस करता है, असरअंदाज करता है।
Periodic trends, periodic table. पहली बात तो आप ये समझ लें, पीरियोडिक टेबल एलिमेंट्स का होता है, कंपाउंड्स का नहीं, मिक्सचर्स का नहीं। आपने आज तक नहीं सुना होगा periodic table of compounds, periodic table of mixtures. आपने हमेशा सुना है पीरियोडिक टेबल ऑफ एलिमेंट्स। अगर पीरियोडिक टेबल एलिमेंट्स का होता है, यानी कि एलिमेंट्स में ही तो एटम होते हैं ना, तो एलिमेंट्स का ही तो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं आयोनाइजेशन एनर्जी। क्योंकि मैं टोटल जब से बात कर रहा हूँ एटम बोल रहा हूँ बार बार, इलेक्ट्रॉन निकालना है, एटम में से निकालना है, एटम एलिमेंट में होते हैं। मैंने कहीं भी लफ्ज़ कंपाउंड यूज़ नहीं किया, मिक्सचर यूज़ नहीं किया। इसलिए जब हम पीरियोडिक ट्रेंड की बात करते हैं तो पीरियोडिक ट्रेंड होते हैं एलिमेंट्स के, एटम्स के। और आयोनाइजेशन एनर्जी शुरू में कहा था एटॉमिक प्रॉपर्टी है, एलिमेंट की प्रॉपर्टी है, इसमें हम एटम्स को डील करते हैं, इसलिए यहाँ आप पीरियोडिक ट्रेंड पढ़ सकते हो। अब group, variation in a group. जब आप किसी चीज़ को टॉप से बॉटम तक देखते हो तो आप यही कहते हो फ्रॉम टॉप टू बॉटम। लेकिन यहाँ आप देखें लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, ये एलिमेंट्स हैं। ऊपर से देखना शुरू करो तो टॉप, नीचे तक देखते आओ तो bottom. From top to bottom in a group, in a group of elements present in the periodic table. मैं रिपीट करता हूं, from top to bottom in a group of elements present in the periodic table. Lithium को आप ये देख रहे हो, इसके दो शेल हैं, सोडियम के तीन शेल हैं, पोटेशियम के चार शेल हैं, रुबिडियम के पांच। अब आप लिथियम से लेकर रुबिडियम तक कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करो। Number one, atomic size increase कर रहे हैं, नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज कर रहे हैं, शील्डिंग इफेक्ट जो कि अंदर वाले इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होता है वो भी इंक्रीज कर रहे हैं। It means ये चीज़ें हैं जो हमने ऑब्जर्व की हैं कि बढ़ रही हैं। एटॉमिक साइज बढ़ रहा है from top to bottom, number of shells भी बढ़ रहे हैं, शील्डिंग इफेक्ट भी बढ़ रहा है। और याद रखें यहाँ लिखा हुआ है रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स। दो तरह के एलिमेंट्स होते हैं, एक तो ये जिन्हें लिखा हुआ है रिप्रेजेंटेटिव, ये नॉर्मल एलिमेंट्स हैं, लेकिन कुछ ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी हैं। पीरियोडिक ट्रेंड बहुत अच्छे बताए जाते हैं रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स के लिए, इसलिए यहाँ इन्हीं की बात की जा रही है।
अब आप क्या सजेस्ट करते हो, जब हम टॉप टू बॉटम मूव करते हैं, साइज बढ़ जाना, नंबर ऑफ शेल्स का बढ़ जाना, शील्डिंग इफेक्ट का बढ़ जाना, आखिरी इलेक्ट्रॉन का निकलना आसान होता चला जा रहा है, तो एनर्जी कम देनी पड़ेगी। इसलिए तो लिखा गया है it would be very easy to remove electron as we move away from top to bottom in a group. लेकिन यहाँ एक छोटा सा कंपैरिजन भी है। फर्स्ट ए ग्रुप के एलिमेंट हो गए लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, और सेकंड ए ग्रुप के एलिमेंट्स हैं बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम। अगर आप लिथियम, सोडियम या पोटेशियम की कॉन्फ़िगरेशन देखें तो लास्ट में आपको ये देख लें two S one, three S one, four S one, जिसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं एन, एन सब के लिए आ जाएगा one two three, sorry two three four. और इसी तरह कॉन्फ़िगरेशन यहाँ बेरिलियम की भी है, मैग्नीशियम की है, कैल्शियम की है। उसमें ये है, आप देख रहे होगे फर्स्ट ए ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनके वैलेंस आखिरी आउटर मोस्ट ऑर्बिटल जो हैं वो कंप्लीटली फिल्ड नहीं है, वो पार्शली फिल्ड हैं। जबकि सेकंड ए ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं उनके outer most orbital S orbital completely filled हैं। अगली चीज़, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम के रेडियाई, एटॉमिक रेडियाई बड़े हैं, जबकि बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम के रेडियाई कम हैं। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम का अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम है, जबकि बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम का अफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा है। तो फर्स्ट ए के मुकाबले में सेकंड ए ग्रुप के जो एलिमेंट हैं बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इनमें से इलेक्ट्रॉन का निकलना कंपैरेटिवली टफ है, मुश्किल है, तो यहाँ एनर्जी ज़्यादा देनी पड़ेगी। यानी कि जब आप पीरियड में जाते हो तो एनर्जी ज़्यादा होती चली जाती है, लेकिन डाउन द ग्रुप आप देखो तो एनर्जी कम देनी पड़ती है। ये एरो का मतलब है कुछ, मैंने इस एरो की जो बैक है वो विड्थ दिखाई है ज़्यादा, इसका मतलब ज़्यादा होना, लेकिन नीचे आते जाएंगे तो आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती जाएगी। और ये वाला एरो, इसका भी मतलब है कि जो फर्स्ट ए ग्रुप है उनकी एनर्जी, उनको एनर्जी देनी पड़ती है कम, लेकिन जो सेकंड ए ग्रुप के एलिमेंट्स हैं उनको एनर्जी देनी पड़ती है ज़्यादा। एक ट्रेंड मैंने आपको बताया है, आई होप कि दूसरा ट्रेंड आप अच्छे से खुद से समझ सकते हो। अगर प्रॉब्लम रहेगी तो फिर मैं आपको बता दूंगा, otherwise we will discuss next topic electron affinity in the next lecture. Take care, अल्लाह हाफिज़।